ये ग्राम्य वार्ता माने क्या? ये जो हम लोग ग्रामीण, जो हमारे भगवत विषय नहीं है, गप सप, नाना प्रकार कुप्रसंग, नाना प्रकार मनोरंजक अनुष्ठान, जो भोग्य मनुष्य के साथ जो व्यवहारिक हँसी मजाक आदि, यह है ग्राम्य वार्ता। ये साधु के लिए निषेध है। ये सब वार्ता कभी-कभी मन को प्रभावित करने में समर्थ हो जाता है। ये बहुत विघातक होता है। ज़्यादा जो ग्रामीण लोगों का, ग्रामीण लोग माने जो भगवत भजन नहीं करते नहीं है, बहिर्मुख है, भोग वृत्ति जिनके भीतर प्रबल है, भजन से कोई संबंध नहीं है, और उनके साथ हम लोग गपशप करते हैं और वो ग्रामीण कथा, ग्राम्य वार्ता, कहीं भोग वृत्ति, ये सब विषय वार्ता, मतलब ये विघातक होता है। ऐसे वार्ता सुनना नहीं चाहिए। ये तो हम आ रहे हैं, आप आप तो सबसे बड़ी बात है हमारे अंदर जो मोबाइल आ गया ना, ये ग्राम्य वार्ता का एक प्रधान सेंटर बन गया है। इससे बढ़कर ग्राम्य वार्ता के लिए तुमको किसी के पास जाने का कोई जरूरत नहीं है। इतना चैनल मनोरंजन के लिए तुम्हारे हर हर खुराक इसके अंदर है, जिसका जो वस्तु चाहिए उसका मोबाइल में मिल जाएगा, तुम्हारे जो चाहना है वही मिल जाएगा। इसमें एकदम भरपूर है। तुम्हारे चित्त को विक्षेप करने के लिए, तुम्हारे भीतर में विषय वासना जागृति के लिए, तुम्हारे विषय भोग्य इच्छा जागृति के लिए, तुम्हारे चित्त को विक्षेप करने के लिए, तुम्हारे मन को भगवत चरण से हटा करके संसार विषय में चिंतन कराने के लिए ये मोबाइल एक बहुत सुंदर उपकरण है। आप लोग जानते नहीं हैं ये कितना खतरनाक है, कितना खतरनाक भयावह है। एक दृश्य कम से कम कुछ समय के लिए तुम्हारे चित्त को विक्षेप करके, तुमको चंचल करके, तुमको भगवत चरण से मन को हटा करके दीर्घ समय के लिए वो बहिर्मुख करने के लिए समर्थ है। ऐसे ऐसे वस्तु उसमें निहित है, ऐसे सब सौदा उसमें भरपूर है। इसीलिए परम मंगलकारी साधक के लिए, मंगलकामी साधक के लिए ये मोबाइल से बहुत दूर रहना बहुत ज़रूरी है। हाँ, अभी समय आ गया, मोबाइल तो रखना है, रखना पड़ेगा, लेकिन वो कैसे? उसको स्विच ऑफ करके, स्विच ऑफ नहीं, ऐसे रख दो दूर। फिर जब तुम्हारा समय हो देखो कहाँ से कितना मिस कॉल है, कहाँ अटेंड करना जरूरी है, नहीं तो कोई बात नहीं, तुम्हारा जिससे बात करना है बात करके फिर उसको वही रख करके बस अलमारी में रख कर बंद कर दो। फिर देखना ही है, आना ही है नहीं क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा। इस तरह से व्यवहार कर सकते हो। लेकिन वो जो काम नहीं है, बैठे बैठे ये बड़ा खतरनाक है। ये बड़ा मनोरंजन के मन लगता नहीं है, काम धाम दाम नहीं है, क्या करूं, बैठे बैठे चलो साधक ही मतलब भजन में मन नहीं लग रहा। इसीलिए सावधान, ये मोबाइल बहुत, और विशेष करके जब भजन करते हैं, भजन करने के लिए हम जब बैठते हैं उस समय इसको विशेष करके स्विच ऑफ करके रख देना। जब तक भजन करके खबरदार उसका संपर्क में रहना नहीं, रखना नहीं।